तो उसके बाद में बादर भी कभी दिखा देते कभी नहीं दिखा देते हैं तापमार में टेंपरेशर भी 30-39 तक पहुंचता है लो प्रेसर भी जन्नेट होता है पाने केंदी दौर की उसके चलते हैं क्लाइमेट चैने ग्लोबल वर्नमीर पैदा गया उसके चलते हैं चुंड़ विशा धी हैं चार और बड़ी-बड़ी बिंदिगे खड़ी आस्माल के चलते होता क्या है मित्रों के अस्तवियें घर्मी धर्दी पर आते हैं मगर वह क्री सिमेन के जितने भी जंगल से यानि कि सिमेन के जितने भी हमारे रोड्स हैं या बिल्निक से उसद गर्मी को अंदर ग्रहन कर लेते हैं मिठी के दरव वापिस नहीं भेज देते हैं तो यह ही टाइडलें की एक इफेक्ट पैदा हो जाती है उसके चलते होता क्या है कि साथ में पैड़ों का निकंदन कर दिया जो व्रुक्स है वो पायजिनिक वेपर पैदा करते हैं उससे निकल दी है मातरा और इतनी वेपर पैदा होती है कि यूमिनिटी को क्रियेट कर सके इसके साथ में हमारे बड़ोदा की या सहरों की बात करें तो आपको गाह या परशू देख पहले 30 साल पिले 100 जहां पर जलाए से थे वहां दो या तीन बड़े बड़े जलास्ती बचे वह भी इतने डीप नहीं है ना हम बोर को रिचार्ज कते पाने को नहीं जाने दे उससे चलके जमी के अंदर नमी ही नहीं है जब जमीन के नमी नहीं होगी तो आप उपर युमिरीटी पैदा ही नहीं हो रही है मित्रों और होगा क्या जब इतनी गर्मी बढ़ीगी इतनी गर्मी बढ़ीगी यह चीज के बड़ गुजरात की बात नहीं है आप आके चलते जाहिए तो राजस्तान में मध्यप्रते से उत्राखने सब भी जगा पर यह बास से हो र जाएगी और यह साथ में सभी बादल को बरसा दीगी तो जो बारिस दस-बंदरा दिन में दस-बारा इस गिर जाएगी और फ्लड़ा जाएगा तो यह भी एक्स्रीम वेधर जन्रेट हो जाएगी देखेंगे तो तीन-चार माह के भीदर जिदना बारिस पहले होती थी उत कि हमें कम से कम इस्तेमाल करना है चाहिए रेटरिस जीडी का वाटर सप्लाई का का प्लास्टिक का लगभर नो कर देना चाहिए उसके साथ में प्लांटेशन करना ही चाहिए किसी भी हालत में पहले के जमाने में भारत की बात करें तो हम तीस व्रुक्ष एक आदमी के छोटे चोटे गनलों में हमारे तो हमारे कम सी गढर में लगने चाहिए कि नहीं चाहिए उसके अलावा हमें जला से चाहरे हम नहीं कोड सकते हैं दूरंमेंट के एफीसर्स नहीं हो हमारे घर के बोर को को ओमे को रिचारज कर दो对ना शैल में question реш तो मित्रों उससे भी जमीना नमी पैदा हो जाती है तो मित्रों यह हमें सब कुछ करना पड़ेगा आने वाले साल के लिए समय के लिए तभी जाके माता प्रकुर्टी संतुली तो होगी और यह समय ने इसको फेलाना भी चाहिए लोगों तक की मेसेज पहुंचाना चाहिए क कि जो अगर एक्स्ट्रीम वेजर इवेंटम नहीं चाहते हैं तो हमें यह कुछ सब कुछ कलना है पड़े गया आई हम प्रण ले ताकि जल्दी से अच्छी बारिज गिरे और यह प्रकुर्टी मतला संतुली तो हो जाए करे या मरे अभी या कभी नहीं ऐसा प्रण ले और